हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? ओके, चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं और आज की क्लास में हमारा टॉपिक है सर्वनाम। देखो, ये वही रेफ की मात्रा लग रही है, स, वो, और वो पर जब र की मात्रा लग रही है ऊपर रेफ की तो उससे पहले हम र की साउंड निकालेंगे। सर्वनाम, ठीक है? इसको ब्रैकेट में मैंने लिखा हुआ है नाम की जगह। ठीक है, ये टॉपिक जब मैं आपको पढ़ाऊँगी तो आपको धीरे धीरे समझ में आ जाएगा कि इसमें नाम की जगह क्यों लिखा है। ठीक है, ये बात आपको अपने आप समझ में आ जाएगी, लेकिन उससे पहले हमें ये जानना है कि संज्ञा संज्ञा किसे कहते हैं। ठीक है, ओके, संज्ञा, ठीक है, आप सबको मैंने पहले बता चुकी हूँ कि संज्ञा क्या होती है, उसकी परिभाषा एक बार और देख लेते हैं हम कि किसे कहते हैं संज्ञा। सर्वनाम सीखने से पहले एक बार हमें संज्ञा का रिवीजन करना बहुत जरूरी है, क्योंकि आप संज्ञा को जब तक नहीं समझोगे आपको सर्वनाम समझ में नहीं आएगी। किसी व्यक्ति, वस्तु व जगह के नाम को, इन सब के नाम को संज्ञा कहते हैं। जैसे राम एक संज्ञा है, व्यक्ति का नाम है, मेज एक वस्तु का नाम है, अलवर एक जगह का नाम है। ठीक है, ये जो नाम आ जाते हैं वो तो हमारे संज्ञा शब्द हैं। ठीक है, अब देखिए मैं एक लाइन पढ़ रही हूँ, वो ध्यान से सुनना। राम अच्छा लड़का है, राम पहली कक्षा में पढ़ता है, राम की मम्मी राम को प्यार करती है। तो आप एक बात नोट करो, बार बार एक ही शब्द आ रहा है, राम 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 राम। क्या आपको ये सुनने से अच्छा लग रहा है? बार बार एक ही शब्द का यूज हो रहा है, बार बार राम आ रहा है। तो क्यों ना हम इसकी जगह, राम की जगह कुछ और वर्ड यूज लें। राम अच्छा लड़का है, तो दूसरी लाइन में हम राम नहीं लिखकर कुछ और वर्ड यूज लें तो कैसा रहेगा? तो उससे हमारा वाक्य बहुत अच्छा भी लगेगा और वाक्य सुंदर भी लगेगा, पढ़ने में हमें अच्छा भी लगेगा।
तो जो नाम नाम होता है, उसकी जगह हमने किसी और वर्ड को यूज़ लिया, उसे ही हम सर्वनाम कहते हैं। ठीक है? अब देखिए आपको आएगा समझ में इस तरह से। सर्वनाम, नाम की जगह। ठीक है? नाम की जगह किस तरह से? ये अब आपको समझ में आएगा। राम राम क्या है? एक नाम जो कि क्या है? एक संज्ञा शब्द। उसकी जगह हमने वह यूज़ लिया, जैसे मैंने आपको पहले बताया था, राम अच्छा लड़का है, वह पहली कक्षा में पढ़ता है। अगर हम इस तरह से लिखें वह, अब दूसरे वाक्य में हम वह लिखें तो कैसा लगेगा? हमारा वाक्य इससे अच्छा लगेगा वह शब्द से। बार बार एक ही शब्द को यूज़ में ना लेकर उसकी जगह किसी और वर्ड को यूज़ में लेना वही सर्वनाम है। वह दूसरी कक्ष, पहली कक्षा में पढ़ता है। अब जो वह आया, नाम, राम राम एक नाम है, नाम की जगह हमने वह यूज़ ले लिया। जो वह शब्द आया वही हमारा सर्वनाम है। तो संज्ञा के स्थान पर जिन शब्दों को हमने प्रयोग में लिया वही शब्द हमारे सर्वनाम कहलाते हैं। ठीक है? जैसे राम है, वह और उसकी, ये सब सारे शब्द किसके लिए यूज़ में लिए जा रहे हैं? राम के लिए। ठीक है? तो क्या हो गया? राम एक नाम है और नाम की जगह हमने वह यूज़ लिया। वह के बाद उसकी, ये शब्द सब राम के लिए लिए जा रहे हैं, नाम की जगह लिए जा रहे हैं यूज़ में। तो ये हमारे सर्वनाम शब्द हैं। अब इसी के ऊपर इसी की डेफिनेशन, जब आपने इस पिक्चर को अच्छे से समझ लिया तो आपको इसकी परिभाषा भी अच्छे से समझ में आ जाएगी कि हम सर्वनाम किसे कहते हैं। परिभाषा, संज्ञा के स्थान पर, संज्ञा है ये राम, इसके स्थान पर, जगह पर हमने जो शब्द यूज लिए वही हमारे सर्वनाम है। संज्ञा के स्थान पर काम आने वाले शब्द सर्वनाम कहलाते हैं। जैसे मैं, हम, तुम, आप, हमारा, ये शब्द सब क्या है? सर्वनाम शब्द। ठीक है, तो ये समझ में आया? अगर आप इस पिक्चर को ध्यान से देखेंगे और सुनेंगे तो आपको अपने आप ही इसकी डेफिनेशन या परिभाषा लर्न हो जाएगी। अब देखिए कुछ सर्वनाम शब्द, ठीक है, कभी-कभी आपसे एग्जाम में इस तरह से पूछ लिया जाता है कि इनमें से सर्वनाम शब्द छांटिए, तो आपको पता होना चाहिए कि सर्वनाम शब्द कौन-कौन से होते हैं। मैं, हम, तुम, आप, हमारा, आपका, उसका, उनका, तुम्हारा। ठीक है, आप सभी से रीड करेंगे। बहुत ही इजी टॉपिक है ये और आपको बहुत जल्दी से लर्न भी हो जाएगा। तो आज की क्लास में हम इतना ही करेंगे। Okay, bye student, take care.